हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे लीफ की मॉर्फोलॉजी के बारे में और लीव्स के पार्ट्स के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। NCERT के अंदर लीफ के बारे में सेवन पॉइंट्स गिवन है। हर पॉइंट को एक अच्छे डायग्राम के साथ हम स्टडी करते हैं। तो पहला पॉइंट गिवन है कि लीफ is a lateral. देखो यार, स्टेम अगर हम माने तो वो सेंट्रल पार्ट होता है एक प्लांट का। अब जो भी चीज़ इसके साइड में उगेगी वो लेटरली ही होएगी विद रिस्पेक्ट टू स्टेम, इसलिए हमने स्टेम, इसलिए हमने लीफ को बोला है कि वो लेटरल पार्ट होता है। Leaf is a lateral generally flattened. हमने जनरली फ्लैटेंड वर्ड क्यों यूज किया? लीफ तो सारी फ्लैट होती हैं, नहीं, कुछ लीफ स्वॉलन होती हैं क्योंकि वो फ्लैशी होती हैं, उनके अंदर कुछ ना कुछ स्टोर होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम सबने देखा होगा एलोवेरा, एलोवेरा की जो लीव्स होती हैं वो मोटी मोटी होती हैं। ये जो भी हमें दिखता है एलोवेरा प्लांट के अंदर वो उसकी लीफ ही होती है और उसके अंदर स्टोर होता है एलोवेरा का जेल, इसीलिए वो स्वॉलन या फ्लैशी लीफ कहलाएगी। अदर एग्जाम्पल्स जो भी फ्लैशी लीव्स के हैं, हम खाते हैं कुछ लीव्स को, उनका एग्जाम्पल है अनियन। जो प्याज होती है दोस्तों वो एक्चुअली एक फ्लैशी लीव्स है, हम उनको खाते हैं। और इसी तरीके से जो गार्लिक यानी लहसुन जो होता है वो भी एक फ्लैशी लीफ ही है। इसीलिए हमें ये बोलना पड़ेगा कि जो लीफ है वो जनरली फ्लैटेंड होती है, विद एक्सेप्शन कुछ फ्लैशी हो जाती है। तो इसका जो डेफिनेशन हुई, leaf is a lateral generally flattened structure borne on a stem. हमेशा लीफ स्टेम के ऊपर ही उगती है, लेटरली उगेगी और जनरली फ्लैटेंड होती है। तो ये पहला पॉइंट था लीफ के बारे में। अब जो दूसरा पॉइंट है कि जो लीफ होगी वो डेवलप करती है नोड पे। हमने स्टेम की वीडियो में भी ये डिस्कस किया था कि जो स्टेम के अंदर दो इंपॉर्टेंट टर्म्स होती हैं, एक होता है नोड और दूसरा होता है इंटरनोड। तो नोड वो पार्ट ऑफ स्टेम होता है जिसके थ्रू लीफ ओरिजिनेट होती है। तो अगर हम इस डायग्राम में भी देखें तो हमें नोड वर्ड दिखेगा। नोड वो पार्ट है एक स्टेम का जहां से लीफ ओरिजिनेट कर रही है और दो नोड के बीच के स्पेस को बोलते हैं इंटरनोड। इसीलिए बोला कि जो लीफ है वो डेवलप करती है नोड से। ये बात हमें जाननी पड़ेगी, याद रखनी पड़ेगी। तीसरा पॉइंट जो NCERT में गिवन है वो ये है कि हर लीफ के एक्सिल में, अब ये एक्सिल क्या होता है, अगर ये स्टेम है और ये लीफ है तो लीफ और स्टेम के बीच में जो एंगल बना उसको बोलते हैं एक्सिल। तो हर लीफ और स्टेम के बीच में एक छोटी सी बड होती है, उसको बोलते हैं एक्सिलरी बड। तो ये आपको हमेशा मिलेगी ही मिलेगी। तो ये बोलते हैं जो लीफ है वो बियर करती है एक बड जिसको बोला गया है axillary bud in its axil. अब इस डायग्राम में भी देखें तो ये तो हमारी लीफ हो गई। अब लीफ और जो स्टेम है, स्टेम और लीफ के बीच में एक एक्सिलरी बड ग्रो कर रही है, ठीक है। ये थर्ड पॉइंट हो गया। पहला पॉइंट क्या था, जो लीफ होती है वो लेटरल पार्ट है, जनरली फ्लैटेंड होती है, जो कि एक स्टेम पे ओरिजिनेट करती है। अब स्टेम पे कहाँ ओरिजिनेट करती है वो सेकंड पॉइंट है कि वो नोड्स पे ओरिजिनेट करती है। अब तीसरा पॉइंट है कि उनके एक्सिल में पर्टिकुलरली क्या मिलेगा, उनके एक्सिल में मिलेगा बड, जिसे बोलते हैं एक्सिलरी बड। अब ये पता कैसे चलेगा कि कोई भी चीज़ एक स्टेम की मॉडिफिकेशन है, लीफ की मॉडिफिकेशन है। तो ये हमें हमारा थर्ड पॉइंट हमें हेल्प करेगा। जो भी लीफ की मॉडिफिकेशन होगी उसके एक्सिल में तुम्हें बड मिलेगा ही मिलेगा अगर वो लीफ है।
तो इसी तरीके से हमने अंतर पता किया थॉर्न जो कि स्टेम की मॉडिफिकेशन होती है और वर्सेस स्पाइन जो कि एक लीफ की मॉडिफिकेशन होती है। तो थर्ड पॉइंट ने हमारी हेल्प कर दी कि हमने देखा स्पाइन जो था उसके तो एक्सिल में हमें एक एक्सिलरी बड मिल गई, तो हमने बोला अरे अगर बड प्रेजेंट है तो स्पाइन पक्का एक मॉडिफाइड लीफ ही है। लेकिन हमने थॉर्न में देखा तो थॉर्न तो खुद ही एक्सिल में से उग रहा है लीफ की, तो वो कैसे हो सकता है लीफ? तो इसीलिए थर्ड पॉइंट ने हमें हेल्प किया थॉर्न और स्पाइन जो कि दूर से देखने पे दोनों कांटे ही हैं, उनके बीच में अंतर में पता करने के लिए। अब फोर्थ पॉइंट देखते हैं, जो एक्सिलरी बड होती है वो फ्यूचर में जाके क्या बनेगी? फ्यूचर में जाके वो एक और ब्रांच के अंदर डेवलप हो जाती है। अब इस डायग्राम में देखें, एक लीफ दिख रही है हमको, एक स्टेम दिख रहा है। स्टेम और लीफ के बीच में रेड कलर की एक्सिलरी बड है। अगर हम कुछ मंथ्स के बाद देखें उस प्लांट को तो क्या होगा, उस जो लीफ थी पुरानी वाली, ये हमारी ओल्ड लीफ है जो कि हमने लाइट कलर में शो कर रखी है, लाइट ग्रे कलर में, उसके और जो स्टेम के बीच में हम देखेंगे कि एक और ब्रांच आ गई है और उस ब्रांच के अंदर दोबारा से पत्तियां लग गई हैं और उन पत्तियों के बीच में फिर से तुम देख सकते हो पत्तियां और स्टेम के बीच में एक्सिलरी बड्स फिर से प्रेजेंट है। तो ये बात देखने की है कि जो एक्सिलरी बड होता है वो फ्यूचर में जाके एक ब्रांच बनाएगा, उस ब्रांच के ऊपर दोबारा से पत्तियां उगेंगी और अगर लीफ है वो चीज़, वो स्ट्रक्चर को आपको लीफ बोलना है तो उसके और स्टेम के बीच में पक्का तुम्हें एक बड मिलनी ही चाहिए, ठीक है। तो ये बात थी हमारी फोर्थ पॉइंट। अब ये पॉइंट हमने यूज़ किया है स्टेम टेंड्रिल और लीफ टेंड्रिल के बीच में अंतर एस्टेब्लिश करने के लिए। एक्चुअली जो वर्ड टेंड्रिल होता है वो होता क्या है? टेंड्रिल एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो सपोर्ट प्रोवाइड करता है वीक स्टेम को। कुछ स्टेम को सहारा चाहिए होता है, वो खुद नहीं उग सकती क्योंकि वो बहुत लचीली होती है और अपने ही वेट से नीचे गिर जाएंगी। तो उसलिए उस प्लांट ने कुछ मॉडिफिकेशन शो करी। कुछ प्लांट्स ने अपने स्टेम को कहा, देख यार मैं बिना तेरे सहारे के ना आगे चल नहीं पाऊंगा, तो तू मुझे तेरा सहारा चाहिए। तो स्टेम बोलता है कोई नहीं दोस्त, मैं टेंड्रिल बना लेता हूँ, तो स्टेम टेंड्रिल बन जाता है। कुछ प्लांट्स अपनी लीफ की सहायता मांगते हैं, लीफ को कहते हैं यार लीफ यार मैं अकेले चढ़ नहीं पा रहा ऊपर, कुछ हेल्प करेगी? लीफ कहती है चल ठीक है यार मैं तेरे लिए टेंड्रिल बना दूंगी, तो वो हो जाती है लीफ टेंड्रिल। अब दोनों में अंतर कैसे पता चलेगा? अब हम अपना फोर्थ पॉइंट यूज़ करेंगे। जो एक्सिलरी बड होती है वो ग्रो होगी एक ब्रांच के अंदर, यानी स्टेम का पार्ट हुई। अब हम देखेंगे कि जो स्टेम टेंड्रिल होता है, जो ये हमारा डायग्राम है, ये स्टेम की मॉडिफिकेशन वाला है, इसमें देखेंगे कि लीफ, ये लीफ है और ये स्टेम है। लीफ और स्टेम के बीच में से जो एक्सिलरी बड थी वो ग्रो करके एक टेंड्रिल बना रही है। इसका मतलब ये पक्का एक ब्रांच है, तो ब्रांच मतलब स्टेम। अगर हम देखें जो लीफ की मॉडिफिकेशन होगी वो किसी भी एक्सिलरी बड से ग्रो नहीं कर रही होगी। अब लीफ टेंड्रिल जो हमें दिख रहा है इसमें, वो डायरेक्टली एक लीफ की जगह ही प्रेजेंट है। क्या तुम्हें यहाँ पे एक और पत्ती दिख रही है?
इधर नहीं ना, तो इसका मतलब ये लीफ टेंड्रिल खुद ही एक लीफ की मॉडिफिकेशन है, लीफ ने ही अपना स्ट्रक्चर कन्वर्ट कर दिया लीफ टेंड्रिल के अंदर। तो ये हमारा फोर्थ पॉइंट हो गया। अब फिफ्थ पॉइंट देखते हैं, वो है कि जो लीफ होती है वो ओरिजिनेट करती है शूट एपिकल मेरिस्टम से। देखो यार, इससे पहले हमें जानना पड़ेगा कि ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता क्या है। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू प्लांट का वो टिश्यू है जो डिवाइड करता है, ठीक है। अब वो तीन तरह का होता है, एक होता है एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, दूसरा होता है लेटरल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और तीसरा होता है इंटरकैलरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। अब इंटरकैलरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू अगर हम इस डायग्राम में देखें, उसका काम होता है नोड्स पे ग्रोथ शो करने का। नोड्स, जो लेटरल मेरिस्टम होता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, वो प्लांट की मोटापा यानी गर्थ को बढ़ाता है। और जो एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता है वो प्लांट के दो जगह होता है, एक ऊपर वाले टिप पे और एक नीचे वाली टिप पे। ऊपर वाले टिप पे होगा तो वो शूट यानी स्टेम की मॉडिफिकेशन, स्टेम की ग्रोथ शो करेगा, और अगर वो नीचे वाले टिप पे होगा तो वो रूट की ग्रोथ शो करेगा। इसलिए हमने उसको दो नाम दे दिए, शूट एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और root epic, root apical meristematic tissue. तो इसीलिए हमने बोला जो हमारी लीव्स होती हैं वो ये शूट एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ही बनाता है। तो ये बात पता चल गई है। बाकी के मेरिस्टेमेटिक टिश्यू भी याद होने चाहिए। एक होता है एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, दूसरा होता है हमारा लेटरल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और तीसरा होता है इंटरकैलरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। ये बात याद रख लेना। तो फिफ्थ पॉइंट भी हमारा क्लियर हो गया कि जो लीफ होती है वो ओरिजिनेट कहाँ से हो रही है, शूट एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू से। अब सिक्स पॉइंट पे आते हैं कि जो सारी लीव्स होती है ना दोस्तों, ये एक्रोपीटल ऑर्डर में अरेंज होती हैं। वर्ड थोड़ा टफ है लेकिन इसका मतलब बड़ा आसान है। एक्रोपीटल मतलब जो बूढ़ी लीफ होंगी, ओल्ड लीव्स होंगी, वो नीचे होंगी और जो यंग लीव्स उगेंगी वो प्लांट में ऊपर की तरफ उगेंगी। जनरली सारी लीव्स इसी तरीके से ग्रो करती हैं। जैसे जैसे प्लांट बड़े होगा, जो पुरानी लीव्स वो नीचे की तरफ होंगी, जैसे जैसे स्टेम ग्रो करेगी नई लीव्स ऊपर की तरफ आएंगी। इसीलिए हमने इसको बोला एक्रोपीटल, यानी ओल्ड लीव्स जो होती हैं वो बेस पे उगेंगी प्लांट के। दूसरा टर्म होता है बेसीपीटल लीव्स। जनरली जो भी लीव्स होती हैं वो एक्रोपीटल ऑर्डर में ही उगेंगी। कुछ लीव्स ऐसा होती हैं कि जो सबसे पुरानी लीफ होगी वो सबसे ऊपर जाके ग्रो कर जाएगी, सबसे ओल्ड वाली ये लीफ है, और जो नई लीव्स होंगी वो जो न्यू लीव्स हैं वो नीचे की तरफ ग्रो करेंगी। बट ये एक्सेप्शंस में ही होता है, जनरली एक्रोपीटल ऑर्डर ही शो होता है, यानी बूढ़ी जो लीफ होंगी, ओल्ड लीव्स नीचे होंगी और जो यंग लीव्स होंगी वो ऊपर की तरफ होंगी। ये वर्ड्स याद रखने पड़ेंगे एक्रोपीटल और बेसीपीटल, क्योंकि हमें ये सेम फ्लावर्स की मॉर्फोलॉजी को स्टडी करने में भी यूज़ करने पड़ेंगे कि कुछ फ्लावर्स जो नए फ्लावर्स होते हैं वो नीचे उगते हैं, कुछ नए फ्लावर्स ऊपर उगते हैं, तो इसलिए हम दो दो वर्ड यूज़ करेंगे एक्रोपीटल और बेसीपीटल अलग अलग जगह पे। तो यहाँ पे हमें याद रखना है कि जो लीफ है वो एक्रोपीटल ऑर्डर में ही ग्रो करेगी, बूढ़ी लीफ, ओल्ड लीव्स नीचे की तरफ, यंग लीव्स ऊपर की तरफ। ये सिक्स्थ पॉइंट था। और जो सेवन्थ पॉइंट है लीफ का, ये है कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वेजिटेटिव ऑर्गन है photosynthesis का। अब हमें पता है photosynthesis के लिए हमें चाहिए chlorophyll पिगमेंट, और वो पिगमेंट प्रेजेंट होता है लीफ के अंदर, इसीलिए फोटोसिंथेसिस मोस्ट इंपॉर्टेंटली कहाँ हो रही होती है, लीफ के अंदर। तो एक बार जल्दी से रिकैप करते हैं हम सेवन पॉइंट्स का। पहला पॉइंट है कि जो लीफ है वो लेटरल होती है, जनरली फ्लैटेंड स्ट्रक्चर होती है, बॉर्न ऑन स्टेम। इसका इसके एक्सेप्शंस होते हैं aloe vera, onion, garlic. Second point है कि जो लीफ होती है वो ओरिजिनेट करती है नोड से। अब नोड्स और नो, दो नोड्स के बीच की जगह को बोलते हैं इंटरनोड्स। अब तीसरा एग्जाम्पल है कि जो लीफ होती है उसके एक्सिल में एक एक्सिलरी बड हमेशा मिलेगी ही मिलेगी। चौथा पॉइंट है जो एक्सिलरी बड होती है फ्यूचर में जाके वो एक ब्रांच के रूप में ग्रो करती है। फिफ्थ पॉइंट है कि जो लीफ ओरिजिनेट करेगी वो शूट एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू से ओरिजिनेट करेगी। सिक्स पॉइंट है कि जो लीव्स अरेंज होती हैं वो एक्रोपिटल ऑर्डर में अरेंज होती हैं, बूढ़ी लीव्स नीचे की तरफ, यंग लीव्स ऊपर की तरफ। और सेवन्थ पॉइंट है कि लीफ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वेजिटेटिव ऑर्गन है फोटोसिंथेसिस के लिए, क्योंकि इसके अंदर ही क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होता है। अब हम बात करते हैं लीव्स के क्या-क्या पार्ट होते हैं दोस्तों। लीफ के तीन इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। एक होता है लीफ का बेस, वो पार्ट ऑफ लीफ जो अगर ये स्टेम है और ये लीफ है तो लीफ का वो पार्ट जो स्टेम से अटैच होगा उसको बोलते हैं लीफ का बेस। ये तो सिंपल है, इसके नाम से पता चल जाएगा। अब दूसरा होता है पीटीओल। पीटीओल वो डंडी होती है जिससे पत्ता स्टेम से अटैच होता है, तो ये हो गया पीटीओल। और लेमिना क्या है? लीफ का जो पूरा पत्ता होता है उसको लेमिना बोलते हैं। अब अगर ये NCERT का डायग्राम देखें तो जो लेमिना है लीफ का वो तो एक्चुअली उसका सरफेस प्रोवाइड कर रहा है उसको, सरफेस एरिया फोटोसिंथेसिस करने के लिए, यानी जो एक्चुअल पत्ता होता है वो लेमिना होता है। अब जो पत्ता स्टेम से अटैच होता है एक डंडी के थ्रू, उस डंडी को बोलते हैं पीटीओल। और वो पार्ट ऑफ लीफ जो स्टेम से टच हो रहा होता है, लास्ट पार्ट, उसे बोलते हैं हम लीफ का बेस। यहाँ पे देखो इस पार्ट को बोलते हैं लीफ का बेस, पूरी जो डंडी है इसको बोलते हैं पीटीओल, और जो ये पूरा स्ट्रक्चर बना उसे बोलते हैं लीफ का लेमिना। तीन चीज़ क्लियर हो गई। अब एक चीज़ ये देखनी है कि इसके अंदर हमें एक नया टर्म आएगा, वो है स्टिप्यूल। स्टिप्यूल क्या होता है? स्टिप्यूल भी लीफ लाइक स्ट्रक्चर ही होता है, पर ये लीफ नहीं होता। लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि ग्रो करता है एक्सिल में। हम इसको डिस्कस करेंगे पीटीओल के डिस्कशन के टाइम पे। अभी ये याद रख लो कि जो, जो स्टेम है और पीटीओल के बीच में जगह है वहाँ पे हमें कुछ लीफ लाइक स्ट्रक्चर दिख जाते हैं, उनका नाम है स्टिप्यूल। अब अब हर चीज़ को इंडिविजुअली डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे लीफ बेस को। अब लीफ बेस वो है, लीफ अटैच होती है स्टेम से एक स्ट्रक्चर से, उसको बोलते हैं लीफ का बेस, लीफ बेस। अब जो हमारा स्टिप्यूल से हम उसको यहीं डिस्कस कर लेते हैं कि कुछ लीफ के बेस में हमें एक या दो Lateral small leaf like structure दिखते हैं जिनको हमने बोला है स्टिप्यूल्स। तो स्टिप्यूल्स क्या क्या चीज़ है? ये ग्रो करती हैं लीफ के बेस पर ही, एक या दो हो सकती हैं, लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, इनका नाम है स्टिप्यूल्स। अब हमें दो मॉडिफिकेशंस या दो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करनी है लीफ बेस की ही, कि पहली मॉडिफिकेशन है मोनोकॉट प्लांट्स के अंदर, दूसरी मॉडिफिकेशन है लेग्यूम्स प्लांट के अंदर। देखते हैं क्या क्या हो रहा है लीफ बेस में मॉडिफिकेशंस। अगर हम मोनोकॉट की बात करें तो इनका लीफ बेस थोड़ा एक्सपेंड हो जाता है और उसको बोलते हैं शीथ। वो शीथ बना देता है जो कि कवर करती है स्टेम को थोड़ा या पूरा। अगर हमने प्याज देखा हो, स्प्रिंग अनियन, उसमें उसकी जो ऊपर की तरफ से नीचे प्याज उगा हुआ है तो ऊपर जो ये पत्तियां हैं बड़ी बड़ी लंबी लंबी, उसको हमें अगर उतारें तो हमें दिखेगा कि जो उसकी पत्तियां वो इस तरीके की होती हैं। जो उनका बेस होता है वो पूरा एक शीथ बना देता है और वो स्टेम को कवर कर लेता है पूरा या कुछ पार्ट ऑफ स्टेम, उसको बोलते हैं शीथ। और वो किसका मॉडिफिकेशन है? वो एक लीफ के बेस का मॉडिफिकेशन होता है। तो ये किधर शो होता है? मोनोकॉट में। जो प्याज है वो एक मोनोकॉट प्लांट का एग्जाम्पल ही है और ये प्याज में बहुत आसानी से दिख जाता है, अगर नहीं देखा तो देख लेना। तो ये बात क्लियर होगी कि जो मोनोकॉट्स हैं उनके अंदर लीफ बेस ब्रॉडन हो जाता है, एक शीथ बना देता है और वो शीथ स्टेम को पार्शियली या कंप्लीटली एनसर्कल या छुपा लेती है। अब जो दूसरा मॉडिफिकेशन है लीफ बेस का, वो हमें दिखता है लेग्यूमिनस प्लांट्स के अंदर। लेग्यूमिनस प्लांट्स वो प्लांट्स होते हैं जो कि एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को अपने अंदर एक तरह से प्रोटीन के फॉर्म में स्टोर कर सकते हैं। तो ये वो प्लांट्स हैं जिनके अंदर हाई प्रोटीन मिलता है। एग्जाम्पल होता है पल्सेस और सीरियल्स, कुछ सीरियल्स। तो दोस्तों अब लेग्यूमिनस प्लांट्स के अंदर क्या चीज़ होती है कि इनका जो लीफ बेस होता है वो स्वेल अप कर जाता है, फूल जाता है और वो उस स्ट्रक्चर को बोलते हैं पल्विनस। तो पल्विनस क्या है? एक्चुअली पल्विनस एक लीफ बेस ही है। किस प्लांट में? लेग्यूमिनस प्लांट में, जो कि फूल गया है। अगर हम इस डायग्राम में देखें तो हमें दिखेगा कि ये पार्ट जो कि एक लीफ, इससे ये देखो, ये तो लीफ की पिटियोल होगी, ये भी दूसरे लीफ की पिटियोल है। अब ये जो लीफ का बेस है वो स्वेल अप हो चुका है, देखो ये मोटा दिख रहा है यहाँ से, तो ये बनाता है पल्विनस। ठीक है, तो हमने पहली जो चीज़ थी लीफ का पहला पार्ट लीफ बेस, उसको स्टडी कर लिया है। लीफ के बेस पे कुछ लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स भी होते हैं, उनको स्टिप्यूल्स बोलते हैं। दो मॉडिफिकेशन है, मोनोकॉट प्लांट में वो शीथ बना लेता है, लेग्यूमिनस प्लांट में वो पल्विनस बना लेता है। अब बात करते हैं पीटीओल और लीफ की लेमिना की। पहले पीटीओल डिस्कस करते हैं। पीटीओल वो डंडी है जो लीफ के पत्ते को स्टेम से अटैच करती है। तो ये क्या करती है? होल्ड करती है लीफ के ब्लेड को, यानी लीफ के लेमिना को।
लाइट की तरफ, ठीक है। अब इसका काम क्या है, ये पहली बात तो इसका स्ट्रक्चर कैसा है। इसका स्ट्रक्चर होता है लॉन्ग, लंबी डंडी होती है ये, इतनी नहीं है कि बिल्कुल छोटी सी बिल्कुल लीफ चिपकी रहे, नहीं, लीफ और स्टेम के बीच में आपको एक डंडी आराम से दिखी जाती है, उसे पीटीओल बोलते हैं। इसीलिए बोला ये लॉन्ग होती है, थिन होती है, ज़्यादा मोटी नहीं होती और फ्लेक्सिबल होती है। इसका फ्लेक्सिबल होने का काम बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस है इसके फ्लेक्सिबल होने का, क्योंकि अगर तेज़ हवा चलेगी और ये डंडी फ्लेक्सिबल नहीं होगी तो लीफ टूट के गिर जाएगी। इसलिए हमने देखा होगा जब भी आंधी आती है, बहुत तेज़ हवा चल रही होती है, तो लीफ आराम से फड़फड़ा लेती है। क्यों? क्योंकि जो ये डंडी होती है पिटियोल, ये फ्लेक्सिबल होती है, ये आराम से मूव कर रही होती है जब भी तेज़ हवा चलती है। तो हमें पता चल गया कि जो पिटियोल है वो लॉन्ग है, थिन है, फ्लेक्सिबल है और हेल्प करती है लीफ को फ्लटर करने में जब भी हवा ज़्यादा तेज़ चले। इसके दो इंपॉर्टेंट काम होते हैं, देखते हैं। पहला है ये कूल कर देती है लीफ को। अब जब भी हवा चलेगी और लीफ फड़फड़ा पाएगी तो वो उसका जो टेम्परेचर होता है लीफ का वो कम हो जाता है। तो ये एक फालतू का पॉइंट है, लेकिन याद रखना पड़ेगा कि जो पिटियोल है वो कूलिंग इफेक्ट शो करती है लीफ के ऊपर, और दूसरा है वो फ्रेश एयर को लेके आती है लीफ के सरफेस तक, ठीक है। दो पॉइंट्स हैं, दोनों ही फालतू के हैं। फ्रेश एयर वाला कह सकते हैं, बट स्टोमेटा फिर भी लीफ के ऊपर प्रेजेंट होता है, अगर ये पिटियोल ना भी हो तो स्टोमेटा के थ्रू वो आ जाएगा। ये फ्लटर करने की वजह से कुछ ज़्यादा एयर नहीं आ रही, बस इतना याद रखो कि दो पॉइंट याद रखने हैं कि कूल करती है लीफ को और दूसरा फ्रेश एयर को लेके आती है लीफ के पास। कौन? पिटियोल। पिटियोल क्या है? थिन फ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर है, लॉन्ग स्ट्रक्चर है, जो कि होल्ड करता है लीफ के ब्लेड या लीफ के लेमिना को स्टेम के साथ। अब लीफ का लेमिना या कह सकते हैं लीफ का जो ब्लेड है वो क्या होता है? जो लेमिना या लीफ ब्लेड है वो एक्चुअली ग्रीन एक्सपेंडेड पार्ट है लीफ का, जिसको हम असली में पत्ती बोलते हैं हिंदी में। तो जो लीफ की पत्ती है वो क्या है? लीफ लेमिना होता है, ग्रीन एक्सपेंडेड पार्ट है लीफ का, जिसके अंदर वेन्स और वेनलेट्स होते हैं। अगर हम एक कोई भी डायग्राम बनाए लीफ का, समझो ये एक लीफ का डायग्राम बना दिया मैंने, तो इसके अंदर ये जो ये लाइंस बना रहा हूँ मैं, इन लाइंस को बोलते हैं वेन्स, और इनकी भी छोटी-छोटी जो लाइंस इनके अंदर हुई होती हैं उनको बोलते हैं वेनलेट्स। तो जो लीफ का लेमिना होता है इसके अंदर ही वेन्स और वेनलेट्स प्रेजेंट होते हैं। अब और जो सेंटर में एक मेन प्रोमिनेंट वेन होती है उसको बोलते हैं हम मिडरिब। तो मिडरिब एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है लीफ लेमिना के अंदर, जो कि एक मिडल प्रोमिनेंट वेन होती है। इसका काम क्या क्या होता है? जो वेन्स होती हैं वो टर्जिडिटी, अब टर्जिड और फ्लेसिड दो टर्म्स होते हैं। टर्जिड मतलब सॉलिड, फ्लेसिड मतलब गिलगिला। तो ये एक सॉलिड स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है लीफ को। अगर ये ना हो तो लीफ रोल अप हो जाएगी, मुरझा जाएगी, ठीक है। तो वेन्स का काम होता है टर्जिडिटी प्रोवाइड करना लीफ के बेस को। दूसरा काम क्या होता है, ये चैनल के रूप में काम करता है। किस चीज़ के चैनल? देखो यार, हमें एक पाइपलाइन बिछानी थी जो कि लीफ photosynthesis करेगी, तो जो भी खाना बनाएगी वो हर एक प्लांट के पार्ट में हमें भेजना था। तो वो पाइपलाइन हमने बिछाई है, उस पाइपलाइन को हमने बोला है वेन्स और वेनलेट्स। अब ये क्या करती हैं, चैनल प्रोवाइड करती हैं transport of water and minerals and food के लिए। वाटर एंड मिनरल्स रूट से जाते हैं लीफ की तरफ, फूड लीफ से आता है बाकी पार्ट्स ऑफ द प्लांट पे थ्रू लीफ, लीफ की वेन्स। अब जो लास्ट पॉइंट है वो ये हमें देखना है कि जो लीफ की जो ब्लेड होती है, हर एक प्लांट में अलग अलग तरह की लीफ ब्लेड्स होती हैं, उसमें हमें shape, margin, apex, surface, extent of venation, ये सारी चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें डिफर करती हैं, वरना तो हर पेड़ पे सेम तरह की पत्तियाँ उगे, ऐसा नहीं होता। उसके अंदर जो वेन्स होती हैं, उनकी शेप्स होती हैं, उनके मार्जिन्स होते हैं, वो सब कुछ डिफरेंट होते, डिफरेंट होते हैं और इसलिए हर एक पेड़ की अलग अलग पत्तियाँ होती हैं। तो इसी के साथ हमने लीफ के पहली बात तो सात इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि NCERT में गिवन है वो स्टडी कर लिए हैं। फिर हमने लीफ के जो तीन पार्ट्स होते हैं, लीफ का बेस, लीफ का पेटियोल और लीफ का लेमिना, इसको भी डिस्कस कर लिया है इस वीडियो के अंदर। तो आशा करता हूँ ये वीडियो तुम्हें अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरे सारी मॉर्फोलॉजी की पूरी सीरीज़ देखना, ऑन टिप्स सब कुछ याद हो जाएगा। और मैं सारे नोट्स अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। अगर तुम्हें मेरे नोट्स अच्छे लगे हैं तो मेरे टेलीग्राम को सब्सक्राइब कर देना, उधर जाके मेरे नोट्स को तुम लोग देख सकते हो। और थैंक यू, तुमने ये वीडियो आखिर तक देखी, आई अप्रिशिएट इट।